How to see status after deletion on WhatsApp. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि व्हाट्सएप के अंदर पे अगर दोस्तों कोई अपना स्टेटस डिलीट भी कर देते हैं तो भी दोस्तों आप उसका जो स्टेटस है उसको कैसे देख सकते हैं। ठीक है, मान लीजिए दोस्तों आपका कोई आ, दोस्त यहाँ पे स्टेटस अपलोड करते हैं, अपलोड करने के बाद दोस्तों अगर वो डिलीट कर देते हैं तो यहाँ पे दोस्तों जाहिर सी बात है कि उनका जो स्टेटस है वो यहाँ से डिलीट हो जाएगा। लेकिन आज के इस वीडियो पर मैं आपको ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिसको आप अगर फॉलो करते हैं, जिसको आप अगर यूज़ करते हैं तो दोस्तों आप अपने दोस्तों के जो डिलीट किया हुआ स्टेटस है उनको भी आप काफ़ी आसानी से देख सकते हैं। ठीक है, तो आइए दोस्तों जानते हैं इस वीडियो के अंदर पे कि ये चीज़ कैसे पॉसिबल है। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज भी कर सकते हैं। दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप भी देख सकते हैं मेरे पास व्हाट्सएप ऑलरेडी मैंने यहाँ पे डाउनलोड इंस्टॉल कर रखा है और दो व्हाट्सएप ऑलरेडी है यहाँ पर। ठीक है, तो मैं अभी क्या करूँगा, एक व्हाट्सएप पे मैं स्टेटस अपलोड करूँगा और डिलीट करूँगा और मैं आपको शो करके भी बताऊँगा कि वो व्हाट्सएप जो है व्हाट्सएप का स्टेटस डिलीट होगा या नहीं। ठीक है, तो सबसे पहले व्हाट्सएप ओपन करेंगे, यहाँ पर एक स्टेटस अपलोड करते हैं। तो कोई भी यहाँ पे रैंडम सा पिक अपलोड कर देता हूँ ऐसे क्लिक करके। ठीक है, तो ये अपलोड हो गया, आप देख सकते हैं कीबोर्ड का जो पिक्चर है वो अपलोड कर दिया है अभी अभी मैंने क्लिक करके। उसके बाद ये जो स्टेटस है वो तो अपलोड हो चुका है। ठीक है, मैं अभी इसको डिलीट नहीं करूँगा, पहले मैं आपको शो करके बताऊंगा कि दूसरे वाले व्हाट्सएप पर शो कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शो कर रहा है। ठीक है, ये यहाँ पे शो कर रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये शो कर रहा है। अभी दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, तो इसको डिलीट करने के बाद भी ये मैं वहाँ पर जाके फिर भी देख सकता हूँ। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने वहाँ पे डिलीट कर दिया लेकिन अभी भी शो हो रहा है। तो ये कैसे पॉसिबल है? ठीक है, तो दोस्तों इसके लिए यहाँ पर एक जीबी व्हाट्सएप करके आते हैं, एक एप्लीकेशन। ठीक है, तो एप्लीकेशन आते हैं जीबी व्हाट्सएप करके, आपको गूगल में मिल जाएगा GB GB WhatsApp APK download type करने से। ठीक है, तो इस वाले थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को अगर आप डाउनलोड करते हैं तो आप किसी का भी डिलीट किया हुआ मैसेज देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका इंटरफेस भी डिफरेंट है और यहाँ पर सब डिलीट किया हुआ जो आ, सब डिलीट किया हुआ जो स्टेटस है वो दिख पा रहा है, लिखा हुआ भी है डिलीट डिलीट, ठीक है, यानी कि ये डिलीटेड वाला स्टेटस है। लेकिन यहाँ पर एक सेटिंग करना होगा आपको, वो सेटिंग क्या है सबसे इम्पोर्टेंट। तो थ्री डॉट्स में क्लिक करेंगे, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर आपको जीबी सेटिंग मिल जाएगा। उसके बाद GB WhatsApp feature, okay not this one, आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पर जाना है। यहाँ पर एंटी डिलीट स्टेटस इसको ऑन कर देना है, ठीक है, एंटी डिलीट स्टेटस। तो इसको अगर आप ऑन करते हैं तो दोस्तों आप सिंपली क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर किसी का भी डिलीट किया हुआ स्टेटस देख सकते हैं, ठीक है। तो जीबी यूज़ करने का यही फ़ायदा है। तो अगर दोस्तों आप डिलीट किया हुआ स्टेटस देखना चाहते हैं लोगों का, तो आप जीबी व्हाट्सएप इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप भी इसको यूज़ कीजिएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.